नमस्कार, आज World Heart Day है। हाल के कुछ सालों में ये देखा जा रहा है कि हार्ट अटैक्स बहुत बढ़ गए हैं दुनिया भर में और भारत में भी। यहाँ तक कि कम उम्र के लोगों में, नौजवानों में अचानक हार्ट अटैक के बहुत सारे मामले सामने आए हैं और इसमें आम लोगों के अलावा बहुत सारे ख़ास लोग शामिल हैं। कई खिलाड़ियों की खबरें आई कि अचानक खेलते खेलते खेल के मैदान पे गिर पड़े, फुटबॉलर्स। कई आर्टिस्ट की खबर आई, मशहूर सिंगर केके की खबर आई थी कि एक प्रोग्राम के दौरान ही वो दिल के दौरे की वजह से वो उनकी मौत हो गई। तो ये तमाम खबरें जब सामने आती हैं तो हम सब लोगों में ये फिक्र बढ़ती है कि आखिर क्या वजह है कि दिल की बीमारी इतनी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। और तभी इस पर जागरूकता फैलाने के लिए World Heart Day भी साल दर साल मनाया जाता है और आज फिर World Heart Day है। तो इस मौके पर हम Hum Log बात ये करेंगे कि हम और आप कैसे अपने दिल का बेहतर ख्याल रखें। और हमारे साथ पैनल पर हैं डॉक्टर रजनीश कपूर, जो चेयरमैन हैं इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजी के मेदांता हॉस्पिटल। डॉक्टर विवेक चतुर्वेदी हमारे साथ हैं, एचओडी हैं Amrita institute of medical sciences and research. हमारे साथ शिल्पा अरोरा हैं जो न्यूट्रिशनिस्ट हैं। Doctor Vijay Hudar, department of Kaya Chikitsa यानी कि आयुर्वेद से जुड़ा एम्स में जो डिपार्टमेंट है। डॉक्टर रचना खन्ना हमारे साथ जुड़ी हैं, मेंटल हेल्थ और वेलनेस कोच हैं। और इसके अलावा हमारे साथ तमाम लोग हैं जिनसे हम बातचीत करेंगे। तो शुरुआत में करना चाहती हूँ डॉक्टर साहब, अगर सबसे पहले आप ये बताएं कि इसमें कितनी सच्चाई है कि हार्ट अटैक या कार्डियोवैस्कुलर बीमारियां जो हैं वो बहुत बढ़ी हैं पिछले कुछ सालों में, खास करके कोरोना और पोस्ट कोविड।
ये बहुत सच है और हार्ट हार्ट डिजीज़ एक एपिडेमिक की तरह है और एक्सपोनेंशियली ग्रो किया है पिछले पाँच सात साल में। अ, अगर हम डेटा देखें तो every minute in India somebody is having a heart attack, so it's a huge. So और एक और अचंभित करने वाला वाकया ये है भी बहुत सारे यूथ अब इसकी चपेट में हैं, बहुत सारे यंग इंडिविजुअल्स जो पहले माना जाता था इससे शायद इम्यून हैं और यंग में ये मार नहीं करती बीमारी, तो अब 25 से 40 साल का जो एज ग्रुप है वो भी इसकी ट्रैप में है और बहुत से लोगों को हार्ट अटैक ही नहीं हो रहा, सडन कार्डियक डेथ भी हो रहे हैं। सो,
यानी कि सडन कार्डियक अरेस्ट, एक तो कार्डियक अरेस्ट और हार्ट अटैक दो अलग अलग चीज़ है। कार्डियक अरेस्ट में क्या हो जाता है, जब अचानक हार्ट की गतिविधि जो है वो बिल्कुल रुक जाती है, that's cardiac arrest.
बिल्कुल। सो हार्ट अटैक है जब किसी धमनी, हार्ट की धमनी बिल्कुल रुक गई तो वो हार्ट अटैक होता है। ज़रूरी नहीं है वो कार्डियक अरेस्ट हो, उसमें अगर वो टाइमली पेशेंट हॉस्पिटल पहुंच जाए तो उसका इलाज हो सकता है, धमनी खोलने से उसको बचाया जा सकता है।
हम्म
बट कुछ केसेस ऐसे रहते हैं जहां धमनी रुकने से सडनली एक लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन पैदा हो गया और हार्ट की गतिविधि टोटली रुक गई, उसको हम कार्डियक अरेस्ट कहते हैं।
जी।
उस कार्डियक अरेस्ट में भी कुछ चीज़ें करके उनको बचाने की कोशिश की जा सकती है, बट then बचने के चांसेस बहुत कम होते चले जाते हैं।
तो क्या किसी तरह का कोई डेटा है पिछले कुछ सालों का, जैसे पोस्ट कोविड क्या कोई रिसर्च, क्योंकि जीबी पंत हॉस्पिटल की एक रिसर्च में देख रही थी कि दो सालों में भी काफ़ी ज़्यादा बढ़े हैं पोस्ट कोविड जो केसेस हैं, तो कैसे आप लोग इसमें कोई इस तरह का कोई संबंध है कोविड या वैक्सीनेशन या जो हार्ट अटैक्स इतने ज़्यादा बढ़े हैं? क्योंकि आपने, आप मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि बहुत लोगों के मन में अब ये सवाल भी उठा और इस पर सवाल भी उठ रहे हैं।
हाँ। जी। हाँ, और मैं इस स्टडी में भी शामिल था, दो तीन पेपर्स जीबी पंत से आए थे and I was in GB Pant before. तो अ, बताना चाहूँगा कि कोविड वायरस के जो इन्फेक्शन जो होता है उससे इटसेल्फ खून के थक्के बनने की जो टेंडेंसी है और दिल की जो गतिविधि है, दिल के एकदम से जो अंदर धमनियों में जो रुकावटें होती हैं वो एकदम से मैलिग्नेंट हो जाने की जो स्थिति है वो बढ़ जाती है।
हम्म।
जहाँ तक वैक्सीन का सवाल है, अभी तक जितना भी शोध हुआ है भारत में भी आईसीएमआर ने किया, बाहर भी कई सारी स्टडीज़ आई, अभी तक कोई डेफिनेट इंडिकेटर नहीं मिला है कि वैक्सीन जो इंडिया में यूज़ हुई है वो
बट ये ज़रूर है कि जी, बट ये ज़रूर है कि अगर कोविड हुआ है तो हार्ट रिलेटेड डिजीजेज जो है बढ़ी हैं।
बिल्कुल सबसे ज़्यादा जो देखा गया था वो कि एकदम से कोविड के बाद, खास करके सीरियस कोविड के बाद जब डिस्चार्ज होते थे तो एकदम से आकस्मिक मृत्यु छः सात हफ्ते।
हम्म? तो इसलिए ब्लड थिनर्स भी लोगों को दिया जा रहा था।
हाँ, वो इसीलिए था क्योंकि क्लॉटिंग टेंडेंसी जो बॉडी के डिफरेंट जगहों पे थी, लंग्स की धमनियों में, हार्ट की धमनियों में, वो एकदम से बढ़ जाती थी।
हम्म। आप दोनों डॉक्टर्स हैं बड़े अस्पतालों में, तो कितने केसेस बढ़ गए हैं पेशेंट्स जो आते हैं आपके?
बहुत। सो, एक केसेस के नंबर बढ़े हैं जो एक्यूट हार्ट अटैक से इमरजेंसी में आते हैं हमारे पास, और केसेस का जो एक प्रेजेंटेशन देखें तो यंग पेशेंट्स बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, सडन डेथ्स बढ़ गई हैं। कोविड के बाद मैं ऐड करना चाहूँगा, कोविड वायरस एक्चुअली मायोकार्डियम को, हार्ट के मसल को सेंसिटाइज करता है अरिथमियास के लिए, रिदम प्रॉब्लम्स के लिए भी। सो वो भी एक कारण रहा है जिससे सडन कार्डियक अरेस्ट कोविड के बाद बढ़े हैं। बट मैं ये मानता हूँ वो एक समय था जब एंटीबॉडी टाइटर, जब वैक्सीन लगता है तो एक एंटीबॉडी टाइटर पहले दो साल तक काफ़ी ऊपर रहता है, तो अब वो जाकर फेज़ वीन ऑफ हो रहा है।
जी।
अब हमें उतने केसेस कोविड वैक्सीनेशन से जो एसोसिएटेड हैं या कोविड बीमारी से एसोसिएटेड हैं, I think we are out of that phase now.
Hmm hmm.
But उस समय वो ज़रूरी चीज़ था, बट उसने डेफिनेटली एक, एक नया चीज़ हमारे सामने दूसरा पेश किया भी, ये हार्ट डिजीज़ और सडन कार्डियक अरेस्ट बढ़ते चले गए।
जी। ओके।
डॉक्टर चतुर्वेदी, क्या कोई डायरेक्ट कोरिलेशन आप लोगों को दिखाई दी है? और ये जो केसेस बढ़ने लगे हैं हार्ट की बीमारी में, वो कोविड, पोस्ट कोविड और उसके पहले की क्या कंडीशन थे?
हाँ, तो मेरा थोड़ा सा ओपिनियन इसमें थोड़ा सा फ़र्क है। मुझे लगता है कि भारत में पहले भी हार्ट डिजीज़ बहुत ज़्यादा हो रही थी, वो ग्रोथ जो रेट है वो बढ़ता चला जा रहा है।
हम्म।
तो थोड़ा सा it is more of association than causation here. Covid इतने लोगों को हुआ, इन्फेक्शन इतने लोगों को हुआ कि उसका इससे सीधे सीधे संबंध करना एक बहुत ही मुश्किल काम है जिसको सिद्ध किया जा सकता है।
बट जब कम उम्र के लोगों में जिस तरह की बीमारी ये देखी गई, तो कम उम्र के लोगों में पहले इतनी ज़्यादा नहीं थी जितनी पोस्ट कोविड देखी गई, और अचानक जो कोलैप्स करते हुए लोग दिखे, ना सिर्फ इंडिया में, इंडिया के बाहर भी।
हाँ जी, ये हाँ, ये एक थोड़ी सी हाँ, पर दिस इज़ ट्रू कि थोड़ा बहुत बड़ा ज़रूर है, पर ये एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है कि पहले ग, आ, कम उम्र के लोगों को ये नहीं हो रहा था। जीबी पंत में एक साल के अंदर अंदर हमने शोध किया था कि यंग उम्र के जो हार्ट अटैक के पेशेंट्स हमारे पास आते हैं सिर्फ जीबी पंत हॉस्पिटल में, आपको विश्वास नहीं होगा कि एक साल में एक अकेला मैं कंसल्टेंट मैंने 100 से ऊपर 30 साल से कम उम्र के लोग हार्ट अटैक के देख चुका था।
और इनमें कारण क्या थे?
ये 2016 की बात है।
अच्छा, इन लोगों में कारण क्या थे?
जी, तो हाँ, नहीं, ये सारा लाइफस्टाइल रिलेटेड है, based on top of the fact कि इंडियंस जो हैं उनको थोड़ा हार्ट डिजीज़ की tendency as compare to Caucasians या चाइनीज़ थोड़ी ज़्यादा है, पर वो चीज़ तो शुरुआत से रही है।
कंजेनाइटल, हेरेडिटरी या कुछ लाइफस्टाइल रिलेटेड? हम्म, हम्म।
अभी जो नया देखने को मिला है कि जो हमारी लाइफस्टाइल जो ख़राब हुई है, जीवन शैली जो ख़राब हुई है, उसका ये एक बहुत बड़ा है। उसमें धूम्रपान एक बहुत बड़ा एक योगदान दे रहा है, जो जिस तरह का खाना पीना हम लोग कर रहे हैं वो बहुत बड़ा योगदान दे रहा है। और तीसरा एक जो फिज़िकल इनएक्टिविटी हो गई है, लोग अब शहरों में ज़्यादा हिलते डुलते नहीं हैं, वो तीनों के तीनों ये एक बहुत बड़ा योगदान इसमें दे रहे हैं।
तो ये कहना गलत नहीं होगा कि हमारे शहर जो हैं वो इस तरह के बन गए हैं कि वो लोगों को बीमार कर रहे हैं, क्योंकि ना हवा साफ है, ना पानी साफ है और ना चलने की जगह है।
जी जी।
अ, शिल्पा जी।
इसमें एक चीज़ ऐड करता हूँ जो इन्होंने बताया। एक हमने शोध किया मेदांता में जिसमें कोई यंग उम्र के हार्ट अटैक्स को हमने उसमें एनरोल किया और उनका रिस्क फैक्टर एनालिसिस किया, तो एक स्पेशल रिस्क फैक्टर निकल के सामने आया जो पहले नहीं था, sleep deprivation.
Hmm.
So these young individuals are usually, you know, running so fast, they are very ambitious in their lifestyle और स्क्रीन टाइम भी बढ़ते जा रहे हैं, तो सारे स्लीप डिप्राइव्ड जो हैं वो भी एक नया रिस्क फैक्टर है अब हार्ट डिजीज़ के लिए, बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है।
और वो बड़ा रिस्क फैक्टर है जब आपकी नींद पूरी नहीं होती है और स्लीप अपने आप में, जिसको स्लीप डिसऑर्डर कहते हैं, वो अपने आप में एक एपिडेमिक है।
एब्सोल्युटली।
ज़्यादातर लोगों को नींद की समस्या है। शिल्पा, ये लाइफस्टाइल की बात हो रही थी और खाने पीने की बात हो रही थी, तो आप न्यूट्रिशनिस्ट हैं। जब इन्होंने कहा कि भारत में जैसा खान पान है कि हमारे यहाँ टेंडेंसी ज़्यादा है हार्ट डिजीज़ की एज़ कंपेयर टू कोकेशियंस, ऐसा क्या गलत खाते हैं हम? खाते तो पहले भी थे।
नगमा जी, दिल की बातें हैं, दिल से जुड़ी हुई हैं। ओवर कंजम्पशन जो हमारे देश में है, we are the diabetic capital of the world, तो diabetes is over consumption of sugar and so many processed foods, over consumption of too much of fatty foods leads to high cholesterol. तो ये हम जो ओवर अंडर न्यूट्रिशन की नहीं है, ये ओवर न्यूट्रिशन की है और गलत न्यूट्रिशन की है, गलत न्यूट्रिशन एंड ओवर न्यूट्रिशन।
ओवर या काइंड ऑफ न्यूट्रिशन। हम्म हम्म
और ये जो भाग दौड़, स्लीप एपनिया जो है, यंगस्टर सो ही नहीं रहे तीन तीन चार चार बजे तक, उनका एक चल रहा है, उनका एक टारगेट अचीव करना है। ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स रिलीज होते हैं जब हम टाइम से सोते हैं यंगस्टर्स, वो हमारी बॉडी को हील करते हैं, रिजुविनेट करते हैं, सुबह उठ के हम अच्छे से काम कर सकते हैं, हमारा दिमाग और तेज़ी से चलता है। So it is all related, it is a mind body soul connection. तो कुछ भी सेग्रीगेटेड नहीं है कि सिर्फ खाना खाएंगे, सिर्फ एक्सरसाइज करेंगे, सिर्फ हम ये करेंगे। सोच, आप कंजम्पशन किस चीज़ की कर रहे हैं, इवन जो हम इंस्टाग्राम पे इतनी over consumption of so much we are taking in, तो वो भी थोड़ा रोकें कि हम, हमारी सोच कैसी है, हमारा खान पान कैसा है, हमारी नींद कैसी है। It is a combination of lifestyle.
और जो खान पीन खान पान की बात थी, अब ये भी देखते हैं कि तमाम सड़कों पे मुझे लगता है आधा इंडिया जो है वो डिलीवरी का काम कर रहा है। जो यंगस्टर्स हैं, वो ज़ोमैटो हो, वो स्विगी हो, तो उतने ज़्यादा लोग ऑर्डर करते हैं, उतने ज़्यादा बाहर से खाना खाते हैं। बाहर से खाना खाना गलत है ये मैं नहीं कहूँगी, बिकॉज़ वैल्यू जजमेंट को लेकर लोग नाराज़ हो जाएंगे, बट मैं ये कह रही हूँ कि जब आप कहीं से खाना मंगाते हैं, आपको नहीं पता आप क्या खाते हैं।
हाँ जी,
वैसे भी हमें नहीं पता कि हम क्या खा रहे हैं, क्योंकि खाने में, हवा में, पानी में, सभी में मिलावट है। बट फिर भी क्या खाना बेहतर है हमारे दिल के लिए, हार्ट के लिए, ये आप बताएंगी?
थोड़ी सी जो चॉइसेस हैं उनको हम अच्छा कर सकते हैं कि जैसे अगर हम कुछ ऑर्डर भी कर रहे हैं तो हम देखें कि उसके अंदर बहुत ज़्यादा बर्गर, पैटीज़, पिज़्ज़ाज, इतना प्रोसेस्ड खाना खा रहे हैं, too much of you know maida items, highly processed carbohydrates जो हम खा रहे हैं, तो ये चीज़ें हम थोड़ा सा लिमिट करें।
एक्सेस fried.
हम जो फूड चॉइसेस भी करते हैं, जब हम बाहर का खाना भी खाते हैं, उसमें भी आजकल बहुत हेल्दी ऑप्शंस हैं। अगर आप कितने सारे आजकल हमारे पास ऑप्शंस की तो अनलिमिटेड लिमिटेशन है ही नहीं, तो उसमें चूज़ करें फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, हमारी जो अच्छी हमारी जो प्रोटीन है, प्रोटीन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो हमने लेना है कि इतना हमने प्रोटीन लेना है, इतना हमने बैलेंस्ड मील लेना है, मिस नहीं करनी मील्स, क्योंकि वो जल्दबाजी में क्या होता है कि रात का डिनर बहुत लेट हो रहा है, सुबह का नाश्ता मिस हो रहा है, तो टाइम टाइम से अपना खाना लें, बिकॉज ये आपकी बॉडी है, ये मशीन आपकी तब चलेगी और तब सारी चीज़ें आगे होंगी जब ये स्वस्थ रहेगी।
यहाँ पे पारंपरिक खाना था, वो बुरा नहीं था, तो उसमें भी क्या चीज़ें अच्छी हैं जो आप खा सकें, कैसे होम कुक्ड फूड या सादा खाना, क्या क्या बेहतर होता है?
तो सबसे पहले तो मैं बेसिक चीज़ जिसमें हम माध्यम में खाना बनाते हैं, तो एक रिफाइंड ऑयल्स जो है वो बहुत इन्फ्लेमेशन बॉडी में प्रोड्यूस करते हैं।
तो कोशिश करें कि जो हमारे ट्रेडिशनल ऑयल्स हैं, जैसे हमारा मस्टर्ड ऑयल है, देसी घी है, जो जिनसे हम घबराना शुरू हो गए हैं because इतना वो हमारे को मिस इन्फॉर्मेशन है, पुरानी बातों पे जाएं, जो अपने सिंपल खाने हैं, दाल के चीले, नाश्ते, जो हम ये ब्रेड से हम स्विच होके नाश्ते जो चीले थे, जो हमारे पोहे थे, इनसे हम हट के हम आ गए हैं प्रोसेस्ड फूड पे, you know packaged फूड पे।
हम्म। जी, जी।
तो वो पैकेज फूड से अच्छा जो घर का बना हुआ सिंपल खाना है उस पर अगर हम जाएं तो that is better, that is more healing for the body.
हम्म।
फिर बीच बीच में हम अपना हाइड्रेशन का बहुत ध्यान रखें। सिंपल चीज़ें हैं, उसमें कुक नहीं करना पड़ता, नारियल पानी इतना ईजी है, ईजिली अवेलेबल होता है, घर में आप ग्रीन टी पी सकते हैं, फल अपना खा सकते हैं, उसका फटाफट सैलेड बना सकते हैं, स्प्राउट्स खा सकते हैं।
हम्म।
ये सब चीज़ें हार्ट के लिए बहुत बहुत फ़ायदेमंद हैं, तो ये चीज़ें इंक्लूड करें।
ओके। हम्म। तो आयुर्वेद के हिसाब से भी जो हार्ट की इतनी बीमारियां हैं उसके कारण क्या आप देखते हैं? आपके यहाँ भी क्या पेशेंट्स इसके लिए आते हैं डॉक्टर वीजी हुड्डार, और क्या आप लोगों को सुझाएंगे खास करके जीवन शैली में किस तरह का बदलाव ज़रूरी है?
देखिए ये जो अभी के कार्डियोवैस्कुलर डिसीजेस जो हम बोलते हैं, आजकल ज़्यादा हो रहा है, ये सब बात हो रहे थे, ये अभी का भी नहीं है, ये हज़ारों साल पहले भी था। हमारे ग्रंथों में हृद्रोग नाम से इसको लिखा गया है और पूरा विस्तार से ये क्या खाने से, क्या करने से, क्या आहार विहार करने से होता है, कि कौन से प्रकार के हृद्रोग होते हैं, उसके लिए क्या-क्या चिकित्सा होता है, ये सब कुछ लिखा गया है।
जी।
जैसे हम अभी बात कर रहे थे लाइफस्टाइल, डाइट एंड ये सच, ये, ये, ये चीज़ों का, ये ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ मेडिसिन जो हम बोलते हैं, हम हमारा इंडियंस के लिए जो सही है नहीं है, हमारे ग्रंथों में ट्रेडिशनल सिस्टम में बताया गया है ऑलरेडी।
हम्म।
तो इसको
हम्म, तो क्या है, कुछ बताएं, लोगों को जानकारी दें कि क्या, और स्पेशली खान पान या सोने में हम चाह रहे हैं ये भी कि सुझाव लोगों को सलाह मिल सके कि कैसे अपने दिल का बेहतर ख्याल रखें।
देखिए इसमें या ये All India Institute of Ayurveda में हम इसके लिए एक स्पेशलिटी क्लिनिक भी है। उधर बहुत सारे ऐसे मरीज आते हैं जो प्रिवेंशन के लिए आते हैं, जो ऑलरेडी कन्वेंशनल मेडिसिन ले रहे हैं, उसके साथ क्या करना है इसके लिए भी आते हैं, और सेकेंडरी प्रिवेंशन के लिए भी आते हैं कि आगे फिर से प्रॉब्लम ना हो।
हम्म।
ऐसे कैटेगरी में हम करते हैं। प्रिवेंशन की अगर बात करें तो ये बहुत बड़ी एरिया है और ये इस, इस कंडीशन में प्रिवेंशन के लिए पर्टिकुलरली आयुर्वेद में दिनचर्या, ऋतुचर्या ऐसे बताया गया है।
प्रिवेंशन के लिए क्या करते हैं लोग?
दिनचर्या मतलब daily regimen, morning to evening क्या क्या होना चाहिए, कितने बजे उठना चाहिए, सुबह उठ के क्या करना चाहिए, कब खाना चाहिए, दो वक्त के मतलब मॉर्निंग इवनिंग का खाना कैसे होना चाहिए, बीच में पानी कब पीना चाहिए, कितना पीना चाहिए, सब कुछ बहुत डिटेल में दिनचर्या उसको बोलते हैं। ऋतुचर्या भी बोला है जो सीजनल रेजिमन होता है, पर्टिकुलर सीजन में पर्टिकुलर आहार लेना पड़ता है, particular side by side medications भी बोले गए हैं, ये भी है।
हम्म। जी।
साथ में प्राणायामा, पंचकर्मा रेगुलरली अगर करते रहें, स्वस्थ लाइफस्टाइल को अगर चेंज करके, ये हम पूरा समझाते हैं पेशेंट्स को कि कैसे कर सकते हैं लाइफस्टाइल चेंजेस के आयुर्वेद के हिसाब से।
हम्म। हम्म। जी, अब मैं आपके पास दोबारा आऊँगी ये समझने के लिए कि आप अगर कुछ टिप दे, दे सकें कि दिनचर्या में अगर आप लोगों को बताएं कि कैसे एक हेल्दी रूटीन क्या हो सकता है। और जाहिर है कि उसके बाद लोग आपके पास जाएंगे जिनको और ज़्यादा जानना है, पर जो तमाम लोग सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो कुछ तो इससे फ़ायदा हासिल करें। पर पहले मैं जाऊंगी डॉक्टर रचना खन्ना सिंह के पास, जो कि मेंटल हेल्थ और वेलनेस कोच हैं। डॉक्टर रचना, आप ने सुना अभी की चर्चा में एक बहुत बड़ी वजह बताई जा रही है स्लीप डिसऑर्डर, और स्लीप डिसऑर्डर का कारण शायद तनाव भी हो सकता है, बहुत भागती दौड़ती ज़िंदगी है, ये भी है कि लोग अब काम ना भी कर रहे हों तो किसी न किसी तरह स्क्रीन पे रहते हैं। तो आपका, आपकी सलाह क्या होगी, मेंटल हेल्थ कैसे सुधारें?
अ, सो- जी, तो I am a mental wellness expert and a lifestyle management expert. तो हमको ये पता है कि आजकल यंगस्टर्स में और आजकल हर जगह हम देखते हैं कि एक बहुत फास्ट पेस्ड लाइफ है। जो जो दिनचर्या है वो भी ठीक नहीं है, जीवन शैली वो भी ठीक नहीं है। तो एक बॉयल डाउन इसी के ऊपर होता है कि जो अगर हमारा लाइफस्टाइल है वो इतना ज़्यादा गड़बड़ाया हुआ है और उसको अगर हम मैनेज करेंगे तो जो भी क्रॉनिक डिजीजेस हैं, खासकर जैसे हार्ट डिजीज हैं जिसके लिए इंडियंस प्रोन हैं, तो हम इस चीज को हम एक प्रिवेंटिव मेजर में लेके आ सकते हैं। और जीवन शैली से हम जानते हैं कि थ्री प्रॉन्ग्ड अप्रोच हम बोलते हैं, जिसमें फिटनेस है यानी कि एक्सरसाइज, दूसरा है आपका मेंटल वेलनेस यानी कि तनाव या उसके तनाव के स्तर, स्ट्रेस लेवल्स को कम रखना, और तीसरा है न्यूट्रिशन। इन तीनों के ही मिश्रण से, और ऑफ कोर्स मेडिकल हेल्प, पर इन तीनों के मिश्रण से ही हम अगर एक अच्छी सी जीवन शैली।
डॉक्टर रचना जी, डॉक्टर रचना, सॉरी मैं आपको एक बार बीच में रोक रही हूँ। आप जब बात कर रही थी तो मेरे आ, ये सवाल आया कि जब आप बोलते हैं कि एक्सरसाइज करें और फिटनेस की बात होती है, ठीक है, और खाने की बात होती है, तो क्या करते हैं लोग ज़्यादातर? अब ये भी मैं देख रही हूँ कि आप जिम चले जाते हैं फिटनेस के नाम पे, और जिम पे ट्रेडमिल पे दौड़ते दौड़ते भी लोग गिर पड़ रहे हैं और हार्ट अटैक्स हो रहे हैं।
जी।
तो उसमें भी ये होता है कि आपने सोचा कि आप बहुत फिट हैं या आप फिटनेस के लिए कुछ कर रहे हैं, उसके पहले आपने प्री वर्कआउट ड्रिंक पी लिया, उसके बाद उतरे तो प्रोटीन शेक पी लिया, और बाद में पता चलता है कि ये सब चीज़ें आपको नुकसान पहुंचा रही हैं। तो क्या आप कुछ टिप दे सकेंगे कि फिटनेस मतलब क्या? सबको अपने अपने हिसाब से फिटनेस का एक रेजिमन, एक रूटीन होनी चाहिए, और खान पान की भी।
जी। जी, सो एक एक जो अगर हम लाइफस्टाइल मैनेजमेंट अगर हम सिंपलिस्टिकली करें तो एक हमें एक डिसिप्लिन्ड लाइफस्टाइल मेंटेन करना है, जिसमें हमारा एक जो हमारी बॉडी क्लॉक है सर्केडियन रिदम, यानी कि जैसे कि सन बाहर निकलता है तो हम उस समय हमारा बॉडी क्लॉक, हम उस समय उठें या उस समय ना उठ सके तो उसके थोड़ी देर में उठें, और उसको जैसे जैसे शाम ढलती है तो उस समय हमारा मेटाबॉलिज्म कम होता है, तो उस समय हम वाइंड डाउन करना शुरू करें। तभी लोगों को आजकल नींद की इतनी ज्यादा दिक्कत भी आ रही है, क्योंकि हम लोग स्क्रीन टाइम है, जहाँ से लाइट्स हैं, जो मेलेटोनिन है हार्मोन हमारा, ये हार्मोन से इंटरफेयर करता है, तो इसलिए भी अ, लोगों को ढंग से नींद नहीं आ रही या टूटी हुई नींद आती है या ढंग से उस या उस जो क्वालिटी ऑफ स्लीप ठीक नहीं है।
हम्म जी।
सो इन सब चीजों को देखते हुए और जो फिटनेस की आपने बात कही, रोजाना कम से कम 45 मिनट्स का हमको एक सिंपल एक्सरसाइज रूटीन रखना, जहां पर जैसे कि वॉकिंग हो गया, जॉगिंग हो गया, जैसा भी आप करना चाहे, एक्टिव एक्सरसाइज जैसे बोलते हैं, जिससे हमारा कार्डियक रेट बढ़ता है। उससे एक तो हमारा फिटनेस भी रहता है, दूसरा पॉजिटिव हार्मोन्स लिबरेट होते हैं जिसे हम सेरोटोनिन बोलते हैं, तो ये जरूरी हो जाता है। प्लस हमारा कुछ पैसिव एक्सरसाइजेस जैसे योग की क्रिया जो होती हैं, कुछ अमाउंट ऑफ टाइम वहां पर हम डिवोट करें और अबाउट 15 मिनट्स, 10 टू 15 मिनट्स अगर हम बोलते हैं, ये एक मैजिक मंत्रा है जो मैं आपको बता रही हूँ कि 45 मिनट्स हमने अगर डिवोट किया, 40 टू 45 मिनट्स रोजाना एक्टिव एक्सरसाइज पे, 10 से 15 मिनट हमने डिवोट किया अपना सिंपल ब्रेथ वर्क पे, प्राणायाम पे।
जी। हम्म।
आज तो वेस्ट भी प्राणायाम के पीछे भाग रहा है क्योंकि उससे हमें एक माइंड बॉडी संयम मिलता है, एक डिसिप्लिन मिलता है।
हम्म। तो किस तरह से हार्ट की बीमारियों को हम प्रिवेंट कर सकते हैं और अपने लाइफस्टाइल में क्या बदलाव करें, ये बातचीत जारी रहेगी इस ब्रेक के बाद। कई मामले जो हैं हेरेडिटरी भी होते हैं और उस केस में रिस्क फैक्टर ज़्यादा होता है। तो कुछ लोग हमारे साथ जुड़े हैं जिनके परिवार में लोगों को जब हार्ट की बीमारी हुई उसके बाद क्या सुधार या क्या बदलाव आपने लाया, मैं ये जानना चाहूँगी। लोगों की प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस क्या रही है। शीरीन एंड्रूज हमारे साथ हैं, आप अपना एक्सपीरियंस साझा करेंगी तो बहुत सारे लोगों को इससे फ़ायदा होगा। शीरीन जी।
अ, जी हाँ, मैं बिल्कुल बताऊंगी कि मेरे साथ क्या हुआ है। और वो ये है कि एक्चुअली एक अ, मुझे मैं गई थी किसी चीज़ के लिए हॉस्पिटल, अपने जनरल उसके चेकअप के लिए।
हम्म,
तो मेरा जो केराटिन था वो बढ़ा हुआ था। तो डॉक्टर ने कहा नहीं ठीक है, जो जनरल फिजिशियन थे उन्होंने कहा नहीं ठीक है, लेकिन मेरे हस्बैंड ने कहा कि नहीं, हो सकता है कि इसमें कुछ हो सकता है, क्योंकि इतना ऐसा नहीं होना चाहिए, पहले तो ठीक था। तो फिर कहा नेफ्रोलॉजिस्ट के पास, तो मैं नेफ्रोलॉजिस्ट के पास गई और मैंने उनसे बात की कि ये, उन्होंने भी ये देख के कहा कि नहीं ये ठीक है और इसमें कोई इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन आप मेरे पास आइए। तो वो कुछ ऐसा फॉर्चुनेट मेरे साथ इंसिडेंट हो गया कि मैं जब उनके पास गई तो उन्होंने कहा ज़रा पैर दिखाइए अपने। तो जब मैंने पैर दिखाए तो उन्होंने कहा कि नहीं स्वेलिंग तो है, तो आप तो ज़रा एको करा लीजिए।
हम्म, हम्म।
तो मैं फिर एको कराने गई अ, वहाँ डॉक्टर के पास। तो जब एको कराया तो उसमें अ, मेरा जो एओर्टिक वाल्व था वो अ, उसमें लीकेज था, जिसकी वजह से ये सब हो रहा था।
अच्छा।
तो मुझे तो मालूम नहीं था कि ये सब क्यों है, क्या है। तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं, अब ये तो आप किसी कार्डियोलॉजिस्ट को ही दिखाइए।
जी। हम्म, हम्म। तो जब, जब पता चला आपको, उसके बाद जो ट्रीटमेंट हुई, तो आपने अपने लाइफस्टाइल में अब क्या बदलाव किया, आप कैसे मैनेज करती हैं अपने हेल्थ को?
तब फिर मैं डॉक्टर जी देखिए, लाइफस्टाइल में तो ये है कि अब एक तो मेरा वेट का मैंने अपना कंट्रोल किया है। वेट का पहले तो इतना नहीं था, लेकिन अब मैंने ज़्यादा किया है। और दूसरे मैंने वॉकिंग शुरू की है।
जी।
अच्छा, और उसके बाद मेडिसिन्स डॉक्टर साहब ने दी हैं मुझे, तो वो मेडिसिन्स मैं ले रही हूँ। और मैं अ, पानी का भी थोड़ा ज़्यादा मैं पीती हूँ। और जो मेरा ये ऑपरेशन हुआ उसके बाद I am feeling more comfortable and better.
hmm हम्म।
तो these are the reasons that I am feeling more confident.
Okay okay. NVL Rao साहब, आप बताएंगे अपना एक्सपीरियंस और आप आ, आ, किस तरह से आप मैनेज करते हैं अपने हेल्थ को?
हाँ।
Actually, uh, good evening everyone. Actually, first uh, 2011 में मेरा फर्स्ट टाइम वॉल्व रिप्लेस हुआ था, एरोटिक वॉल्व।
जी।
2021 तक it was all right. तो 2021 में I started going to Doctor Rajneesh Kapoor at Medanta. तो valve actually in the meantime after 10 to 12 years the जो एरोटिक वॉल्व में डैमेज हुआ है ना, स्टार्टेड डैमेज एंड डॉक्टर साहब ने सजेस्ट करा कि it needs replacement.
हम्म।
In the mean time काफ़ी मेरे को he was guiding me properly, मेरे को थोड़ा उन्होंने कॉन्फिडेंस भी बढ़ाया कि there is no problem है, it's a very simple procedure and काफ़ी तो एंड रिसेंटली टू मेरा अभी तवी का ऑपरेशन हुआ, एरोटिक वॉल्व इम्प्लांट हुआ जी नया 2000।
जी। हम्म। मैं मैं आपसे तमाम लोगों की बेनिफिट के लिए जानना चाहती हूँ कि अब जब ये सब कुछ पता चला और आपका ट्रीटमेंट हुआ, आपने अपने लाइफस्टाइल में क्या बदलाव किया है?
मैं अभी एक्चुअली जो मेरा अभी जो रिसेंट ऑपरेशन हुआ that was in August only.
हम्म।
तो डॉक्टर साहब से मैं मिला, पोस्ट ऑपरेशन के बाद मैं मिला एंड uh, उन्होंने मेरे को काफ़ी गाइड करा कि भाई you should go do exercises, breathing exercises, walking and diet control, है ना।
ओके। हम्म।
So it's very recently that uh, I'm following uh, the advice of uh, the doctor.
okay, आप वो तमाम चीज़ें फॉलो कर रहे हैं जो डॉक्टर ने आपको एडवाइस की है। और यहाँ पे हमारे साथ अनुपम मौजूद हैं, आप बताएंगे कि आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है?
हाँ, मेरा नमस्कार, मेरा क्वेश्चन डॉक्टर कपूर से है। मेरी भाभी 60 इयर्स ओल्ड है, अभी रिसेंटली पता लगा उनके दिल में छेद है, तो डॉक्टर ने एएसडी क्लोज़र के लिए बोला, लेकिन कुछ डॉक्टर्स ने कहा कि इस एज में अब रिक्वायर्ड नहीं है, और उन्होंने कहा कि अगर प्रेगनेंसी तक वो फिट हैं तो उसके बाद कोई नीड नहीं है।
तो थोड़ा सा कन्फ्यूज़न है, तो आपकी क्या राय है?
देखो, इसमें जो छेद हैं कई बारी वो लेट एज पे भी पड़ते हैं, लाइक स्पेशली एएसडी। जो बाकी छेद हैं वो अर्ली लाइफ में प्रेजेंट हो जाते हैं जब बच्चे होते हैं या पंद्रह या बीस या तीस साल की उम्र तक, बट एएसडीज में प्रेजेंट लेट। बट उसके लिए ये डिसाइड करने के लिए भी उनको बेस्ट थेरेपी क्या चाहिए, क्या उस छेद को छतरी से बंद करना है या सर्जरी करना है, एक जो एकोकार्डियोग्राफी का टेस्ट हम लोग करते हैं या ट्रांस ईसोफेजियल एको और भी एडवांस टेस्ट है, उससे हम पूरा एनालाइज करके एक बेस्ट डिसीजन पे पहुंचते हैं भी उनके लिए क्या बेस्ट होगा। अगर उसको, अगर वो बड़ा छेद है तो ये साठ साल की उम्र पे भी उसको बंद करना चाहिए।
जी, ओके ओके। एक सवाल यहाँ पर और कई लोगों के मन में है, और मैंने भी पहले कहा था कि प्रॉब्लम ये भी है बीमारियाँ बढ़ने की कि आपका खाना, पानी, हवा, मट्टी कुछ भी बहुत शुद्ध नहीं है, तो पोल्यूशन जो है, एयर पोल्यूशन, वो कितना बड़ा कॉज है, ये आपने इस बात भी उठाई थी, आप सवाल पूछना चाहेंगे इसे?
या डेफिनेटली डायरेक्टली सवाल तो नहीं है, परंतु जैसे कि हम लोग बात कर रहे हैं कि जो हार्ट डिजीजेज हैं ये समवेयर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं लाइफस्टाइल के भी।
हाँ।
हम बात करते हैं वॉक करने के लिए, चलिए घर से बाहर वॉक करने के लिए निकलते हैं, जितना पर्टिकुलेट मैटर है, जो एयर पोल्यूशन है, आज के न्यूज़पेपर में आया है कि हैवी मेटल्स ईस्ट दिल्ली में डिटेक्ट हो गए हैं, जिसमें कैडमियम है, कॉपर है, क्रोमियम है, लेड है, मैग्नीज है, सारे के सारे हैवी मेटल्स हैं।
हम्म
और जो है ना छः सिटीज़ में इंडिया में ये जो सर्वे हुआ है पोस्ट कोविड और प्री कोविड के डेटा भी उसमें इन लोगों ने रिलीज़ किया है।
जी,
तो वहाँ पर जो डिफरेंस है एयर पोल्यूशन के लेवल में 38% डिफरेंस जो है ना ईस्ट दिल्ली में ऑब्जर्व किया गया कि प्री कोविड से पहले इतना एयर पोल्यूशन था और पोस्ट कोविड इतना है।
यानी डॉक्टर चतुर्वेदी और डॉक्टर कपूर, ये कितना रिलेटेड है एयर पोल्यूशन जो है वो हार्ट पर क्या असर डालता है और क्या उसमें किस तरह के पोल्यूटेंट्स असर डालते हैं, क्योंकि
यस।
देखिए
हम लोग दिल्ली में जो सबसे पोल्यूटेड शहरों में एक है।
बिल्कुल, सो पानी और हवा एक बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं जो सबको अच्छे चाहिए, और unfortunately we are facing this heat that we are not getting a good air and a good water. So A Q I अगर अभी भी देखें आप, you know, तब भी वो हंड्रेड या हंड्रेड से ऊपर मिलता है, which is a point of big concern.
हम्म
और now there are many studies which tells us जो एयर पोल्यूशन का हाई ब्लड प्रेशर से और इनडायरेक्टली हाई ब्लड प्रेशर जब होता है तो फिर वो हार्ट डिजीज़ से एसोसिएशन बढ़ने लग गया है। So I think this is very clear that if we continue to breathe the bad air, we are in for respiratory problems, we are also in for more high blood pressure problems and more heart disease.
जी।
यस, आपने बिल्कुल ठीक कहा। असल में एयर पोल्यूशन पिछले 20 साल से ज़्यादा रिकॉग्नाइज होने लगा एज अ रिस्क फैक्टर, और इसके कारण बहुत सारे हैं। कुछ तो एक डायरेक्ट इफ़ेक्ट जो होता है हमारे ऊपर वो अलग है, जैसे कि बताया कि ब्लड प्रेशर वगैरह बढ़ जाता है।
जी
कुछ हद तक it is like smoking also.
जस्ट लाइक स्मोकिंग के टॉक्सिन्स आते हैं।
You are smoke, हाँ बिल्कुल। हम्म।
ये भी देखा गया है कि खास करके जब पोल्यूशन बढ़ता है, हाँ बिल्कुल, यस, तो वेस्टर्न कंट्रीज से काफ़ी डेटा है, थर्टी थर्टी इयर्स का भी डेटा है इसके बारे में कि ख़ास करके जो लोग let us से कि किसी बिजी स्ट्रीट के पास में रह रहे हैं, कुछ लोग दूर रह रहे हैं, उतना भी डिफरेंस पाया गया है हार्ट डिजीज़ में।
और इसका क्या लॉन्ग टर्म असर होता है ये एयर पोल्यूशन जो है उसका ब्लड प्रेशर और हार्ट पे? जी।
और उसका एक और बड़ा कारण ये भी है कि ख़ास करके जो वृद्ध लोग होते हैं या फिर जिनको पहले से हार्ट की प्रॉब्लम्स होती हैं, उन लोगों को पोल्यूशन के टाइम पर एक्स्ट्रा लंग डिजीज़ हो जाती हैं, निमोनिया हो जाते हैं और उसकी वजह से अंदर जो खून के थक्के बनने की टेंडेंसी फिर से दोबारा से बनना शुरू हो जाती है।
हम्म। हम अपने दिल का बेहतर ख्याल कैसे रख सकते हैं, इस पर हम ये चर्चा कर रहे हैं। ज़रूर जुड़े रहिए हमारे साथ Hum Log में। आप जो तमाम लोग यहाँ पर हैं, इसमें से कुछ मैं देख रही हूँ कि मेडिकल कॉलेज से भी लोग हैं, इंटर्न्स हैं, जूनियर स्टूडेंट्स हैं, न्यू कमर्स हैं, और आप इस बहुत सारे लोगों के पास कुछ सवाल भी होंगे।
संबंध है।
आपका सवाल है? जी।
हाँ, मेरा सवाल ये है, मेरा नाम जूही है और मेरा सवाल ये है कि कब पता चलेगा कि हमें कब समझ में आ जाना चाहिए कि हमारे में हार्ट डिजीज़ होने के चांसेस हैं, लाइक ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आ रही है कुछ भी।
ओके जी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आपका भी कोई सवाल है?
अ, मेरा सवाल यह है कि हम इसको प्रिवेंशन में कैसे जा सकते हैं रादर देन हम क्योर ढूंढें।
हम्म। सही बात है कि आप डॉक्टर हुडा इस पर बताएंगे कि कब समझ में आना चाहिए कि आपको ये खतरा है और कैसे प्रिवेंट करें।
क्या अ, जैसे कि अभी अ, अभी कुछ सिम्टम्स होते हैं, सिम्टम आने तक यूजुअली कोई अप्रोच नहीं करते हैं। जब भी आप काम या रूटीन आपका एक्टिविटी कर रहे हैं पहले से, अगर कुछ करते वक्त आपको सांस में दिक्कत होने लगी या कुछ अनयूजुअल फीलिंग होने लगा, ल- हालांकि जो अ, जो हम डिज- ये बोलते हैं ना कि सांस नहीं ले पा रहे हैं कुछ, तो छाती में हाँ ऐसे हो गया, या पैर में जैसे पेशेंट बोल रहे थे कि सूजन आने लगा है, ऐसे अ, थोड़े सिम्टम्स है, सर भी उसमें ज़्यादा बता पाएंगे।
मतलब सांस आपकी भारी चलती है आप, हाँ, सूजन आ गई। हम्म।
तो अगर ऐसे कंडीशंस अगर आपको कुछ भी दिखता है तो तुरंत उसको जाके आपको ये करना है।
हम्म। ओके जी।
अगर प्रिवेंशन की बात करें तो जैसे मैं अभी बता रहा था, तो ट्रेडिशनल लाइफस्टाइल को अगर हम मानते हैं तो सब कुछ उसमें आ जाता है। तो उसमें बोलते हैं थोड़ा डिफ़िकल्ट है लेकिन इम्पॉसिबल नहीं है। सुबह ब्राह्मी मुहूर्त में उठना है, चार से पाँच बजे उठना है। उसके बाद में आपको कौन सा भी तेल से अभ्यंग करना है, स्नान करना है। उसके बाद आपको योगा और प्राणायाम का प्रैक्टिस करना है। बाकी छोटा मोटा एक्सरसाइज जो भी है उसको करना है।
और उसके लिए समय पे सोना भी तो ज़रूरी होगा कि चार बजे उठें।
उसके हाँ, इसी के लिए उसके बाद दोपहर को सोना नहीं है, दो दोपहर को लाइट खाना लेना है। फिर छः सात आठ बजे, छः सात बजे फिर खाना खाना है, फुल मील करना है। रात को सोने से नौ या दस बजे के बीच में सो जाना है। तब अगर दूध या थोड़ा सा फल लेते हैं तो लेंगे।
ओके।
इंटरमिटेंट फास्टिंग भी बोलते हैं उसको, लंबा समय तक।
हम्म हम्म
ये बहुत सारी चीज़ें न्यूट्रिशनिस्ट भी बताएंगे।
हम्म।
या
शिल्पा इसमें जोड़ना चाहती हैं, इंटरमिटेंट फास्टिंग आजकल बहुत फैशन में भी है, लेकिन हमेशा से इंटरमिटेंट फास्टिंग अगर आप सूर्यास्त के बाद से खाना बंद करें तो वैसे ही हो जाती है फास्टिंग।
वो तो बहुत ही बढ़िया है। पर नगमा जी एक और बात है कि अब हम शहरों में रहते हैं, या तो हम डिसाइड करें कि हम हिल स्टेशन में रहने चले जाएं, जो प्रैक्टिकल नहीं है।
हाँ।
हम सब में यहीं रहना है, यहाँ काम करना है, तो यहाँ रह के हम क्या कर सकते हैं?
हाँ।
जब हम यहाँ प्रेजेंट हैं, जब हमने इस लाइफस्टाइल में रहना है, तो हमें और मेहनत करनी है, क्योंकि हमने इस एयर पोल्यूशन के साथ डील करना है, हमने सारे स्ट्रेसेस के साथ डील करना है, तो हमारा फूड और भी बढ़िया होना चाहिए, हमारा लाइफस्टाइल और भी बढ़िया होना चाहिए। अगर एयर पोल्यूटेड है तो हम उसमें फिर
जो वो समय पे सोना और समय पे उठने की बात कर रहे हैं, वो कितने लोगों के लिए आजकल पॉसिबल है?
वो पॉसिबिलिटी तो है ही नहीं ना कि भाई सबके बिल्कुल।
जो लोग नाइट शिफ्ट में काम करते हैं, कुछ लोग कॉल सेंटर्स में काम करते हैं, मुश्किल हो जाता है, पर कोशिश करनी चाहिए कि आप
एक ना सिंपल एक टिप है नगमा जी,
पॉसिबल नहीं है, इसलिए बोला इम्पॉसिबल नहीं है, जो
हाँ, इम्पॉसिबल नहीं।
नगमा जी एक सिंपल टिप है कि
पॉसिबल है वो तो करें।
हाँ।
अगर आप जैसे ये लाइफस्टाइल में हैं, ऑफिसेज में जो ब- काम करते हैं, कॉर्पोरेट्स में जो काम करते हैं, अब उनको टाइम नहीं मिलता अलग से बाहर जाके सैर करने की या जिम जाने की, तो आपके ऑफिस स्पेस में फ़ोन आते हैं हम सबके, हम फ़ोन पे बात करते हैं, बैठ के बात नहीं करनी है, चल के बात करेंगे।
चल के बात करें।
तो ये सिंपल सिंपल जो हम चेंजेस कर लें कि हमने सीढ़ियाँ यूज़ करें, हल्के हल्के वॉक करें।
लिफ्ट से ना आए, सीढ़ियों से आ जाएं। हम्म।
आप बिल्कुल एकदम एक्सरसाइज सीधा जिम जाके आप नहीं कर सकते, आप धीरे धीरे स्लोली बेबी स्टेप्स लें, क्योंकि मेहनत और करनी है, क्योंकि हम दिल्ली
हम्म। हम्म। तो ये जो अभी इसके पहले जो सिम्टम्स की बात इन्होंने पूछी थी ना कि हम कब समझें कि ऐसा कुछ हो सकता है, डॉक्टर कपूर और डॉक्टर चतुर्वेदी।
सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है रिस्क फैक्टर प्रोफाइलिंग। अगर आजकल इस पे हम एम्फसाइज करें तो इससे हम बहुत सारी जानें बचा सकते हैं।
जी।
सो, जो यंग इंडिविजुअल्स हैं अगर उनका रिस्क फैक्टर प्रोफाइलिंग करें, सी पहले क्या होता था, हम रिस्क फैक्टर प्रोफाइलिंग करते थे, उनका शुगर टेस्ट हो गया, कोलेस्ट्रॉल टेस्ट हो गया और एक ट्रेडमिल का टेस्ट कर लिया या एकोकार्डियोग्राफी का टेस्ट कर लिया, तो उससे हम मोटा मोटा हिसाब लगा लेते थे भी इनका जो हार्ट रिस्क फैक्टर है, कार्डियोवास्कुलर रिस्क फैक्टर है, वो हाई रेंज में है या लो रेंज में है।
हम्म। जी।
बट एक चीज़ इसमें जानने वाली ये है, जो ट्रेडमिल या स्ट्रेस टेस्ट है वो तभी एबनॉर्मल आएगा जब हार्ट की धमनी के अंदर ब्लॉकेज 80% से ऊपर चला जाएगा।
ओके।
सो, इसका, इसका मतलब ये हुआ कि जो 50-60% के ब्लॉकेज है वो डिटेक्ट नहीं कर रहा और वो, वो बताए, हाँ वो बताएगा वो ठीक है।
तो उसका वो कैसे डिटेक्ट होता है?
अब इसमें एम्फोसाइज करने की बात ये है भी जो भी पेशेंट्स, जो भी इंडिविजुअल्स जिनकी फैमिली हिस्ट्री है, जिनके पीछे फैमिली में डायबिटीज़ है या जो स्मोकिंग का सहारा लेते हैं, इनके रिस्क फैक्टर ज़्यादा हो गए जो हार्ट डिजीज़ के लिए, उनको अपना थ्रेशोल्ड सीटी कोरोनरी एंजियो के लिए लो रखना चाहिए, जल्दी कराना चाहिए।
हम्म।
इसका इम्प्लीकेशन देखें, माने अगर सिंगर के के का सीटी कोरोनरी एंजियो किसी को पता होता और ये पता होता दैट एलएडी जो मेन आर्टरी है हार्ट की उसमें 70-80% ब्लॉकेज है, तब उनका जो रिएक्शन होता उनके सिम्टम्स को वो डिफरेंट होता।
हम्म।
So I think in the present era, anybody who has a more risk factors towards heart disease, the threshold for CT coronary angio should be low. We should get the CT angio as often as possible to know कि दम
बट आप जब कह रहे हैं एज ऑफन एज पॉसिबल, उसका क्या मतलब है? साल में एक बार
हाँ, अगर हाँ हाँ नो, अगर धमनियाँ बिल्कुल प्रिस्टीन आती हैं, क्लियर आती हैं, तो पाँच साल में एक बार।
तो कोई प्रॉब्लम नहीं। ओके।
और अगर धमनियों में पाँच पचास साठ परसेंट का ब्लॉकेज है जो कि स्ट्रेस पे नहीं पता चलेगा, तब दो साल में एक बार उनको ये देखना है प्रोग्रेस तो नहीं हो रहा।
हम्म।
And I think the way that person is looking at changing their lifestyle also becomes totally changed, क्योंकि जब उनको पता है भी कोई ऐसी चीज़ है जो उनको मार कर सकती है, तब उनका रिएक्शन टुवर्ड्स डाइट और एक्सरसाइज डिफरेंट होगा।
hmm, hmm. ओके। हम्म। तो आप ज़्यादा सीरियसली उस लाइफस्टाइल चेंज को देखेंगे, पर वो लाइफस्टाइल चेंज में क्या-क्या होना चाहिए, आप सबसे एक-एक टिप लूंगी। पहले कुछ सवाल और ले लेती हूँ। आपके पास किसी के पास सवाल है? जी जी,
This side Mehul Gupta. Sir मेरा सवाल आपसे है कि सर जैसे मेंस एंड वुमेंस में हार्ट डिसीज़ के जो सिम्टम्स होते हैं या रिस्क फैक्टर्स होते हैं सर, वो कैसे डिफर करते हैं मतलब दोनों में से?
ओके, ठीक है। आपका, आप भी क्वेश्चन पूछना चाहती हैं कुछ? ओके फाइन, आपका है? हाँ
Hello ma'am and sir, I am Harshit from Santosh University. Mental health किस तरह हमारे हार्ट को इम्पैक्ट करता है और ऐसा क्यों होता है?
ठीक है, ओके। सबसे पहले तो आ, मैं ये जानना चाहूँगी कि मेंटल हेल्थ जो है वो कितना ज़्यादा असर डालती है हार्ट पे, इन्होंने जो सवाल पूछा है। फिर हम यहाँ पर से भी सवाल आए थे कि मेन और वुमेन में कैसे ये डिफर करता है और रिस्क कितना अलग अलग है, रिस्क कितना अलग अलग होता है आदमी और औरतों में?
हाँ, तो ये आ, मैं इसके बारे में पहले कहने वाला था कि अभी तक मतलब करीब 20-25 साल पहले तक ये माना जाता था कि पोस्ट मीनोपॉजल वेमेन में ही हार्ट डिजीज़ होती है, पर अब ये बिल्कुल बदल चुका है।
उसके पहले कम है।
मॉडर्न इंडिया में अब वो हाल नहीं रहे हैं, अब बहुत सारी प्री मेनोपॉजल हाँ बिल्कुल जेंडर इक्वलिटी हो गई है।
तो यहाँ पे जेंडर इक्वालिटी हो गई है पूरी तरह से।
आ, और इसी से जुड़ा हुआ सवाल जो पहले पूछा गया था कि लक्षण क्या होते हैं दिल की बीमारी के, तो यूजुअली चलने फिरने में अगर आपको सांस फूलता है छाती में या कहें जबड़े से लेके पेट के ऊपर के पेट तक कहीं पर भी आपको कोई भी डिस्कम्फर्ट फील होता है तो और वो बैठ के चला जाता है, तो ये सबसे बड़ा सिम्टम हार्ट डिजीज़ का होता है।
हम्म हम्म। हम्म। ओके।
अब लेडीज़ में खास करके ये देखा गया है कि कई बार एटिपिकल सिम्टम्स होते हैं, उनको कुछ जकड़न सी होगी या कभी धड़कन तेज सा लगेगा, उनको घुटन बहुत ज़्यादा लगती है। ये सब सिम्टम्स नॉर्मली भी लोगों को हो सकते हैं, पर अगर आपको पहले कभी नहीं हुए थे, अगर आपको हार्ट डिजीज़ के रिस्क फैक्टर्स हैं, आपको फैमिली हिस्ट्री है, तो इनको कृपया करके इग्नोर ना करें, इनको ज़रूर कम से कम एक ईसीजी ज़रूर।
जी जी। तो उसके लिए जैसे डॉक्टर कपूर कह रहे हैं कि वो सीटी एंजियो से ही सही पता चलेगा।
आ, मैं उससे पूरा एग्री नहीं करता, but that's a matter of opinion. मेरे ख्याल से अगर आप risk factors cholesterol, sugar, blood pressure और आपका वेट, वेस्ट सरकमफ्रेंस, ये अगर आप रेगुलरली यूथ से शुरू करके लोगों का नाप लें एंड अगर ठीक टाइम पर कोलेस्ट्रॉल की दवाइयाँ शुरू हो जाएं, स्मोकिंग बंद हो जाए, तो इन सब चीज़ों पर अपने आप बहुत बड़ा फ़र्क पड़ जाता है।
हम्म। हम्म। और एक मेंटल वेलनेस या मेंटल हेल्थ जो है वो कितना ज़्यादा असर डालती है हार्ट हेल्थ पे? डॉक्टर रचना, आप अब समय कम है, आप एक टिप दे सकती हैं लोगों को कि मेंटल हेल्थ को अपने कैसे सुधारें और कितना असर डालता है स्ट्रेस जो है वो हार्ट पे?
जी, बहुत अ, इसका बहुत बड़ा रोल है because अ, हमारे जो पॉजिटिव हार्मोन्स हैं अगर वो ढंग से रिलीज नहीं होंगे, जैसे कि जो एंडोर्फिन्स हैं, सेरोटोनिन है, ऑक्सीटोसिन है, ये हमारे जो पॉजिटिव हार्मोन्स हैं, तो हमारी हम कोई भी चीज़ हमारी बॉडी में, बॉडी माइंड एक जो हम कनेक्शन बोलते हैं बॉडी माइंड स्पिरिट का एक एक ट्रिनिटी जो है 360 डिग्री अप्रोच है, उसको उसको हमको हमारे इन हमारे अ, जगह पे हर एक इंसान के अंदर शरीर मन एक ही जगह, मतलब एक ही इंसान में है, तो उसका एक बैलेंस्ड रखना वो बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म। ठीक है।
और जैसे आपने पहले भी कहा, अ, नींद का बहुत अ, ध्यान रखना ज़रूरी है।
हम्म।
और सिंपल उसका एक ये टिप है कि सोने से पहले एटलीस्ट 30 टू 45 मिनट्स पहले स्क्रीन टाइम हम बंद कर दें, सुबह उठते ही एकदम स्क्रीन ना देखें।
हम्म। हम्म, तीस, ये बहुत ज़रूरी है तमाम लोगों के लिए, सोने से पहले 30 से 40 मिनट पहले अगर स्क्रीन टाइम बंद कर दें और आ, किसी तरह से अपने दिमाग को शांत करें तो शायद बेहतर नींद आएगी। तो मेरे पास अब बहुत कम वक्त है, पर आप सबसे एक पॉजिटिव मैं एक एक टिप पूछूंगी, जैसे आप शुरू कर दें डॉक्टर कपूर के, क्या एक वो चीज़ आप सजेस्ट करेंगे जो करें लोग?
देखिए, इसको सम अप करें तो तीन चीज़ों में सम अप होता है, हरी, करी एंड वरी। ये तीनों हार्ट के लिए बहुत बड़े risk factor.
हरी Hurry, okay Okay,
Hurry, curry and worry. Hurry means हम बहुत तेज़ी से लाइफ को पेस जी रहे हैं, so it's time to introspect and you know time to slow down a bit.
तेज़ी से, हम्म हम्म, okay okay,
Curry is diet, जिसमें हम सारा क्रीमी स्टफ और uh, जो जो फ्राइड चीज़ें हैं, फ्राइड चीज़ें हैं, ओवर फ्राइड चीज़ों को रिस्ट्रिक्ट करना है, करी को रिस्ट्रिक्ट करना है और हेल्दी चीज़ें, salads, vegetables, fresh vegetables, fresh salad, fresh fruits लेने हैं।
okay, refined oil and hmm hmm hmm,
And worry is stress. You know, I think we are in a in a life is a big killer, is a big killer.
और stress is a big killer. Hmm,
We have to really think it over how to manage our stress.
okay,
Yoga is one good thing to, to curb the stress and manage it, and also discussing your problems, don't keep it inside.
to manage the stress. Ji ji ji, don't keep it inside. Doctor Chaturvedi, a tip that आप जो आप देना चाहेंगे?
जी, दो रिस्क फैक्टर्स ऐसे हैं जो कि कम्प्लीटली हमारे हाथ में हैं। एक तो स्मोकिंग एंड टोबैको यूज़, ये आप नहीं चाहें तो नहीं कर करेंगे, है ना।
ओके जी जी, हम्म
दूसरा है लिटिल बिट ऑफ एक्सरसाइज, थोड़ा बहुत रोज़ टहलने की ज़रूरत नहीं है, आपको चुस्ती से चलना है।
हम्म
आधा घंटे अगर आप इतनी तेज़ चलें कि आपको थोड़ी सी बातचीत करते हुए हल्की सी सांस किसी से बात करने में फूले, आधा घंटा आप इतना चलें, थोड़ा कार्डियक हेल्थ और पूरे शरीर के हेल्थ के लिए, विमेन के लिए, बोन्स के लिए, मसल्स के लिए ये बहुत ही आवश्यक है।
हम्म हम्म, आपके कार्डियक हेल्थ के लिए कि वो उसको हम्म बहुत ज़रूरी है। आप टिप देना चाहेंगे कुछ, क्या करना?
या वो मैं जैसे बता रहा था, prevention 80% of cardiac disorders are preventable, that's why उस पर ज़्यादा हमें ध्यान देना चाहिए।
हम्म,
बैक टू नेचर, एज मैं बोल रहा था, कितना हो सके back to nature, natural life and biopurificator method से आयुर्वेदा में उसको अपनाएं। रसायन करके रिजुनेटिंग ड्रग्स होते हैं, योगा और प्राणायाम जितना हो सके उतना हम करें, उतना प्रिवेंशन में अच्छा काम है।
शिल्पा,
नगमा जी, विटामिन डी बहुत डेफिशिएंट, आप जितने भी टेस्ट कराएं 10 में से 9 लोग विटामिन डी डेफिशिएंट भारत में।
हाँ, भारत में बहुत बड़ी डेफिशिएंसी है। हम्म
तो इसकी वजह से अब वो एक हार्मोन है, उसकी वजह से और अलग हार्मोन्स बनते हैं हमारी बॉडी में। तो अगर हम उसका ध्यान रखें, वेट का पहले से ही कंट्रोल रखें ताकि हम उस लेवल पे पहुँचे ही नहीं जहाँ हमें प्रॉब्लम शुरू होने वाली है। तो पहले ही अपना वेट कंट्रोल रखें, टाइम से सोएं, मात्रा में खाएं और थोड़ा सा consumption of whatever we are taking in थोड़ा ध्यान से लें, क्योंकि इतना ज़्यादा अवेलेबल है तो ध्यान से उसको लें कि यहाँ रुकना है।
और और, और डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखना वो भी बहुत ज़्यादा आप, आपके हार्ट की आर्टरीज पे असर डालती है। हाई शुगर, जैसा डॉक्टर साहब ने मेंशन किया था कि वेस्ट सरकमफ्रेंस जो है वेट के साथ साथ वो बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल। ओवर कंजम्पशन ओवर कंजम्पशन एंड जो रॉन्ग कंजम्पशन है, जो हम रॉन्ग चीज़ें कर रहे हैं, थोड़ा सा उसका ध्यान दें, क्योंकि ज़्यादा रखने की ज़रूरत है, हम बड़े शहरों में रहते हैं।
जी। तो मैं अगर सम अप करूं इसको तो एक तो बैक टू नेचर की कोशिश करें। इम्पॉसिबल मुश्किल है, इम्पॉसिबल नहीं है, यानी कि जल्द सोना, ठीक से सोना, समय पे उठना, कुछ एक्सरसाइज हर रोज़ करना, एक्टिव रहना, हेल्दी खाना, बहुत ज़्यादा रिफाइंड और बहुत ज़्यादा ओवर फ्राइड या फिर कहूँ अगर तो जो रिफाइंड तेल है या पाम ऑयल है, इन तमाम चीज़ों की कंजम्पशन और आप क्या खा रहे हैं उसका ध्यान रखना, मॉडरेशन में खाना और मेंटल हेल्थ यानी कि थोड़ा स्लो डाउन करें, दिमाग को शांत करें, उसमें प्राणायाम और योग का बहुत बड़ा रोल है। ये तमाम चीज़ें अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं, पार्ट ऑफ लाइफ होना चाहिए।
टोबैको टोबैको।
टोबैको बिल्कुल छोड़ें, टोबैको छोड़ें, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका हमारी मदद करने के लिए कि कैसे हम अपने दिल का बेहतर ख्याल रखें, और आप सबका भी शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।